झालो फेरेंगा मैं स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास वैस्थिए क्लास में हम दिसकस करेंगे को सब्सक्राइब और ओर इकश्चिन सभी banking exams जैसे SBA PO, SBA CLERK, IBPS PO, RRB, RBI इन सभी के लिए इस questions काफी important रहेंगे तो चलिए देखते हैं इन questions को देखिए यह है direction path और इस part को आपको जरूर जरूर पढ़ना है क्योंकि यह काफी important रहता है और इसके थुरू ही आपको पता लगता है क्योंकि banking exam का जो questions रहते हैं उसका nature इस तरीके का है कि उसमें कभी भी आपसे unpredictable questions पूछे जा सकते हैं तो इसलिए इन directions को आपको जरूर पढ़ना है test series करते समय भी और real exam में भी तो चलिए अब हम देखते हैं real questions देखिए यह real questions हैं और यह bankler का exam में पूछे गए हैं तो इन में क्या करना है इस में देखिए यह phrase replacement के questions है phrase replacement और sentence improvement इन दोनों में क्या difference है sentence improvement में actually कुछ particular path गलत होता है grammatically wrong होता है या contextually wrong होता है तो उसको आपको improve करना होता है phrase replacement में आपको ये देखना होता है कि इस particular path के स्थान पर और कौन-कौन से path आ सकते हैं क्या ये जो path है replaceable है किसी और word word के द्वारा या phrase के द्वारा तो ये होता है phrase replacement ठीक है ये काफी important है ये इस तरह के questions काफी आते हैं banking exams में तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इनको solve करना और देखते हैं किस तरीके से आप इनको solve करें ताकि अच्छे सच्छा आप score कर सकें तो यहां से मैं पढ़ता हूँ the Swedish are not alone in finding their language under pressure from the ubiquitous spread of English इस sentence का मतलब है Swedish यहां पर Sweden के जो लोग है उनके लिए बोला गया है Swedes तो Swedish जो है वो अकेले नहीं है Swedes are not unfinding their language under pressure Sweden के जो लोग है वो के अकेले नहीं है जिनकी language under pressure है English के spread की वज़े से चुकि English language जो है वो सबी जगा फैलती जा रही है उसकी वज़े से के बाद Swedes जो Swedish लोग है वो अकेले नहीं है इसमें दूसरे दोशों के लोग भी शामिल है जिसमें उनकी जो language है वो खत्रे में है तो यहां पर एक word आया है spread of English और spread of English यह पहले यहां पर लिखाया है ubiquitous यानि spread जो है यहां पर noun है उसका जो फैलाव है spread का मतलब है यहां पर फैलाव English का जो spread कर रही है सब जगे फैल रही है वो कैसी है वो ubiquitous है तो ubiquitous यहां पर क्या हुआ एक adjective हुआ spread क्या हुआ यहां पर एक noun हुई ठीक है ubiquitous का मतलब है जो सब जगे फैला हुआ है तो इसके लिए दूसरा word आप कौन सा यूज कर सकते हैं कौन कौन से phrases से इसको आप replace कर सकते हैं यह यहां पर पूछा जा रहा है ठीक है तो ubiquitous के स्थान पर एक तो आप omnipresent लगा सकते हैं omnipresent का मतलब होता है सब जगे और एक आप लगा सकते हैं all pervasive जो सब जगे फैला हुआ है तो first and second इसमें सही है percolate का मतलब होता है किसी चीज को filter करना या चानना या infiltrate भी इसका meaning होता है percolate यह काफी important word है percolate तो omnipresent और all pervasive जो words हैं यह इसके स्थान पर आ सकते हैं यहां पर first or second option आ सकते हैं तो इसमें answer क्या होगा आपका first and second यानि fourth इसमें आपका सही answer होगा question number one का answer आपका जो होगा वो होगा fourth तो इस तरीके से इन questions को आपको करना होता है अब यह है second question आपके सामने to foster a culture of innovation faculty must be open to exploring the unknown making the environment conducive for interactions इसका मतलब क्या है कि to foster a culture of innovation innovation के culture को foster करने के लिए यानि इनोवेशन को encourage करने के लिए उसको promote करने के लिए उसको बड़ावा देने के लिए faculty यानि यह teachers होते है must be open to exploring the unknown मतलब उनका जो दिमाग होना चाहिए या उनकी जो philosophy या thinking होनी चाहिए वो broad-minded होनी चाहिए और उन लोगों को open होना चाहिए ताकि वो अलग लग नहीं नहीं चीजियों को explore कर सके और students के साथ interact कर सके जाए ज़्यादा मतलब वही कैसा माहौल बनाए कि जाए ज़्यादा students के साथ वो interact कर सके तो यहाँ पर हम foster वर्ड को किस वर्ड के साथ replace कर सकते हैं इंकरेज वर्ड के साथ definitely हम replace कर सकते हैं क्योंकि foster का मतलब होता है किसी चीच को encourage करना बड़ा बाद देना उसको promote करना उसको बॉलस्टर करना इसका जो endonym होगा foster का वो होगा discourage करना ठीक है तो foster क्या है यहाँ पर तू foster two के बाद जो भी word होता है वो वर्ड होती है तो foster वर्ड है यहाँ पर उसी तरीके से encourage भी वर्ड है और promote भी वर्ड है अब endeavor क्या है endeavor का मतलब होता है प्रयास तो endeavor यहाँ पर noun है तो इसका यह अलग है इन दोनों वर्ड से तो यहाँ पर first और third यह आप दोनों लगा सकते इंडेवर आप नहीं लगा सकते यहाँ पर तो first और third इसका आपका answer होगा यानि आपका answer होगा second क्योंकि second में first और third दिये हुए है ठीक है तो इस तरीके से इन questions को आपको करना है अब हम देखते question number third यह real questions है और same इसी तरीके के question आप real banking exams में जब आप जाएंगे SBI clerk में, IVPS clerk में और even PO में भी इस तरीके questions आ सकते हैं प्री में तो आई ही सकते हैं इस तरीके questions क्योंकि main exam में question थोड़े से lengthy और tricky होते हैं he keeps trying he keeps trying मतलब वह प्रयास करता रहता है keeps के बाद हम वर्व की ing form हमेशा लगाते हैं keep on भी आप इसकी जगे बोल सकते हैं और keep भी अकेला बोल सकते हैं इन दौनों में ही हमेशा वर्व की ing form लगाई जाती है he keeps trying to get his silly matter published मतलब वह प्रयास करता रहता है किस चीज के बारे में प्रयास करता रहता है कि अपना to get his silly matters published उसका जो उसका जो matter है या जो उसका matter है वो silly है अच्छा नहीं है उसको वह publish कराने की कोशिश करता रहता है यह वाला जो structure है get something done या get get के बाद यह जो third form वाला structure आता है get his silly matters published मतलब वो publish कराता रहता है किसी दूसरे व्यक्ति से वो publish कराने की कोशिश करता रहता है but I think he is flogging a dead horse देखिए banking exam में में एक चीज आपको बता रहा हूँ कि एक होता है देखिए दो word है जब आप पढ़ते हैं किसी चीज को तो एक होता है literal meaning यानि उसका dictionary meaning और एक होता है उसका शबदार्त वहाँ पर उसका context के according क्या meaning निकल रहा है तो context को समझना बेहत जरूरी है literal meaning उतना जरूरी नहीं है लेकिन context को समझना जरूरी है अब देखिए यहाँ पर भले ही आपको इस idiom का मतलब नहीं पता हो उसके बाब जूद भी आप इसका मतलब निकाल सकते हैं इसका मतलब क्या है देखिए यहाँ पर लिखा है he keeps trying to get his silly matter published उसका जो matter है उसका जो content है वो कैसा है silly है बेकार है बेपकूफी वाला है तो यहाँ पर time waste करने के लिए कौन सा फ्रेज है time waste करने के लिए यह फ्रेज है वह है fiddling around fiddling around का मतलब होता है ऐसे ही फालतू इदा दर घूमते रहना कुछ भी करते रहना time waste करते रहना जिसका कोई purpose नहीं है तो उसको हम बोलते fiddle around ठीक है और एक होता है फूल एराउंड का मतलब होता है मूर्टतपूर्ण हरकते करना फिटल एराउंड मतलब time waste करते रहना fiddling around fiddling का मतलब dishonesty भी होता है actually fiddling ठीक है तो किसी जैसे जैसे आप exam में जाते हैं आप cheating कर रहे हैं वहाँ पर और dishonest तरीके से आप वहाँ पर काम करते हैं तो उसको भी that is also called fiddling fiddling around का मतलब होता है time waste करना तो यहां पर second इसमें आ सकता है flog dead horse के स्थान पर just holding it in leash का मतलब होता है जैसे dog होता है उसकी उसकी जो जो रसी होती है जैसे हम पकड़ते हैं उसको क्या बोलते हैं उसको तो उसको just holding it in leash वो मतलब हुआ तो यह सेंसलेस है यहां पर और hogging का क्या मतलब है hogging देखिए hog का मतलब होता है जैसे आपका जो share है उस शेयर से ज्यादा ले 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 लेना कि हाय के हाव हम एक पिक को भी बोलते हैं बड़ा पिख होता है उसको भी ही थो गो इसके basics निकलते है लेकिन होगिं ऑवर इंट का भी कोई सेंस नहीं यह यहां पर केवल सेकिंड आंसर है यही इसमें सही है है only second तो यहां पर आपका अंसर होगा for he keeps trying to get a silly matter published but I think he's flogging a dead horse flagging a dead horse बन्द अपना time waste करते रहना आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह आप SBI PO 2019 के लिए SBI क्रक 2019 के लिए हमारे एक साल के comprehensive courses join करना चाहते हैं English section के लिए तो नए बैचे स्टार्ट हो चुके हैं इन दौनों के bank PO के लिए और banker के लिए इनके दौनों के links में नीचे description box में दूंगा वहां से आप इनको तुरंट जोइन कर सकते हैं और इसमें पूरा English से courses रहते हैं इनको जोइन करें और इनके थू अपनी सफलता आप सुने शित का सकते हैं अब हम कोशियमब 4 की तरह बढ़ते हैं और दिखते हैं इसमें क्या लिखा है इस apparent herec is not that of the smooth-talking cleric but the satisfaction specializing in the field of criminology यह common word है यह कोई uncommon word नहीं है herec का मतलब होता है कि आपका कोई orthodox नहीं है जो popular belief जो है जो traditional belief है उसके अगेंस जो आपका belief होता है उसका हम बोलते है herec यहां पर एक word और आया है herec देखिए इसमें लिखा है h-e-r-e और इसमें लिखा है h-e-a-r यह भी एक वर्ड होता है इसका मतलब होता है हेर से इसका मतलब होता है rumors हेर से तो हेर से होता है rumor और यह होता है belief तो इसको से आप replace नहीं कर सकते ठीक है piousness मतलब पवित्रता होती है rambling rambling मतलब जैसे एक लंगी लंबी सी speech होती है confusing speech होती है उसको हम बोलते हैं तो यहां पर हेर सी का equivalent एक भी इसमेंसे नहीं है तो यहां पर actually none of these इसका सही आंसर होगा क्योंकि यह words हेर सी के equivalent यहां पर नहीं है इस sentence का मतलब क्या है sentence का मतलब है his apparent here she is not that of the smooth talking cleric cleric होता है prophet यह Christianity में यह word use होता है जो mall भी जो होते हैं उनको हम पूलते है cleric but the satisfaction specializing in the field of criminology मतलब उनकी जो image है या उनकी जो thinking है वो एक ऐसे चिकनी चुपड़ी बात हैं करने बाले cleric की नहीं है बलकि एक specialist की है जो criminology की field में specialist है तो यह इसका मतलब है और यहां पर आपका answer होगा question number 4 का answer होगा 5 that is none of these now let us see the next question इस question को हम देखते है many of us confirm to the outmoded customs laid down by our four bears मतलब अब देखिए इस sentence को आपने पढ़ा और sentence को पढ़के ही आप अंताजा लगा सकते हैं भले ही आपको इनका meaning ना पता हो laid down का क्या meaning है four bears का क्या meaning है और आपका confirm का क्या meaning है तो इसलिए reading करना बहुत जरूरी है बेंकिंग एक्जाम में निकलने के लिए चाहिए आप कुछ भी पढ़ें चाहिए आप चंपक पढ़ें या हिंदू पढ़ें कोई फरक नहीं पढ़ता है के बिल आपको reading करना जरूरी है और regular basis पर जब आप reading करेंगे तो यह questions आपको काफी गया गया है लिए डाउन का मतलब को create structure किया गया है तो आउट मोडेर कस्टम्स क्या होंगे ठीक है फोर बेर्स का मतलब है जो हमारे जो पूरवज हैं हमारे जो इंसेस्टर से तो फोर बेर्स जो कस्टम्स बनाएंगे जो परंपराएं बनाएंगे वह modern और करेंट तो पर आपके सही आंसर होंगे तो आपका आंसर होगा यहां पर थार्ड ठीक है कोश्टम्स पर इसमें काफी सारे वर्ड इसमें कल्मिनेशन है और फॉल्स इस्टार्ट है लेकर उसके बाबजूद भी यदि आपको मीनिंग नहीं भी पता है इन वर्ड पिर भी आप इसका मीनिंग निकाल सकते हैं देखिए यहां पर एक कीवर्ड आया है फॉल्स इस्टार्ट तो क्या एक प्रफेशनल व्यक्ति फॉल्स स्टार्ट कर सकता है किसी भी चीज़ पर चाहे वो सिंगिंग हो चाहे वो प्लेइंग हो फॉल्स स्टार्ट एक ऐसा व्यक्ति कर सकता है जो बिल्कुल अमेच्योर है जो नौन प्रफेशनल है जो नौ सिखिया है किसी भी फील्ड म ठीक है तो Amateur का क्या मतलब हुआ जो No सिखिया है जो New B है तो प्रफेशनल तो Amateur की इस्थान पर नहीं आ सकता ठीक है यह तो बिलकुल इसका पॉजिट होगा पार्टीजन कौन होता है पार्टीजन एक पार्टी का सपोर्टर होता है तो पार्टीजन भी यहां पर नहीं आए और यहां पर आपका सही on nhi HER कोगा यानि सेकिंड विल यो करेक्ट आंसर यहां पर आपका oube j 할ा सिकिंड को 7 हम देखते हैं after 14 years living and working in this country she thinks it is time to call it a day call it a day का मतलब होता है किसी भी activity को या अपने काम को खतम करना समाप्त करना ठीक है तो call it a day अब यहाँ पर क्या लेका है to concede defeat हार माल लेना जो कि इसका equivalent नहीं हो सकता quality day का मतलब अपना काम खतम करना जबकि हार माल लेना बिल्कुल अलग चीज़ है to recapitulate का मतलब होता है किसी चीज को sum up करना किसी का किसी की summary निकालना किसी चीज की उसको हम बोलते है recapitulate इसमें एक word मैं आपको और बता आँ यहां पर capitulate capitulate होता है surrender recapitulate होता है sum up करना किसी चीज को ठीक है तो यह भी नहीं आएगा to give up hope उम्मीद छोड़ दिना यह भी इसका मतलब नहीं होगा यानि यहां पर इसका answer होगा none of these ठीक है question number 8 देखते है despite all the goodies goodies मतलब होता है अच्छी इसके बाबजूद तो इन अच्छी चीजों के बाबजूद डिस्पाइट ओल्ड़ गुड़ीज दपार्टिसिपेंट पार्टिसिपेंट्स गेट मतलब इन अच्छी चीजों के बाबजूद जो सारे पार्टिसिपेंट को मिलेंगी I am not going for the competition मतलब I am not competing in the competition going for का मतलब होता है competing किसी चीज के लिए compete करना तो एहाँ आ पर equivalent हो सकता है take part का मतलब ही होता है उस्से लेना तो यह भी सक्वाइAST हो सकता है functioning for का क्या मतलब है gunning for के देखि kenها यह मतलब मार्ब में, gunning for का एक शाबदेक करत भी है little meaning क्या यह है कि जैसे police गन लेके किसी अपरादी के पीछे उसको ढूरते हुए घूमती है ठीक है गनिंग फॉर उसको भी बोलते है और गनिंग फॉर का मतलब होता है किसी परसूट के लिए किसी एम के लिए कड़ी महनज करना जैसे यू आर गनिंग फॉर S.B.I.P.O. एक्जैम ठीक है जैसे आयम गनिंग फॉर यू मतलब मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूं इन वीडियो क्लासे के तुरू यह भी इसका मतलब होता है तो यहां पर यह थोड़ा सा आउट ओफ कंटेक्स्ट है सेकिंड और थर्ड इसमें आ सकते हैं तो सेकिंड और थर्ड जो होगा यानि थ कॉंटेस्ट के थुरू इसका मीनिंग आप निकाल सकते हैं यहां पर सेंटेंस क्या बोल रहा है कि वीवर कैप्टन टेंटर होक्स फॉर आर्स वाइल जजजेश चोज दा विनर्स जिस समय जजेश विनर्स को चुन रहे थे फाइनल फाइनल जो विनर है उसको निकाल रहे तो जिस समय जजेश डिसाइड करते हैं उस समय दूसरे पाती से पैंस दे आर्स कैप्टन टेंटर होक्स मतलब दे आर वेटिंग नर्वसली ठीक है तो एक तो इसमें यह आ सकता है और दे आर इन सस्पेंस और यह भी आ सकता है यानि फस्ट और सेकिट दौनों ही इसमें आ जा गया तो कैप्टन डार्क का मीनिंग जो है वो थोड़ा सा अलग है फस्ट एंड सेकिंड यहां पर सही है तो इसका फस्ट और सेकिंड किसमें दिये हैं फस्ट में तो इसका आंसर होगा आपका फस्ट कोश्यमबर 10 देखते हैं बिनीथ पुल्ड आ लॉंग फेस पुल् किसी व्यक्ती को डाटना टेकंट टास्क टेक टू टास्क बाय हैस्टीचर फोर हीस केरण लेस्नेस तो यदि आपका टीचर आपको डार्था है आपकी केर information के लिए तो आपका जो फेस होगा या आपकी जो हालत हो की जनाक यहांटिट ये वह आप हुश होंगे दिसपॉं टेक्स्ट है और मॉग्ध हिम मतलब मॉग्ध हिम का मतलब है कि उस स्टुडेंट ने उस टीचर की हसी उड़ाई जो की गलत है ठीक है तो यहां पर केबल और केबल सेकेंड ही सही हो सकता है यहां पर आपका अंसर होगा थर्ड तो इस तरीके से दस कोशिंट मैंने इसमें अपलोड किये हैं और यह सीरीज चल रही है सीरीज के सारे वीडियो क्लासेश आप देखिए एसबेई पी ओ के लिएए और एसबेई क्लर के लिए और यदि आप इंगलीया चैक्शन्मेंं काफी जदा भी है और इंगलीया बहुत अच्छा आप स्कूर करना चाते हैं तो उसके लिए आप हमारे एक कोशेश जोइन कर सकते हैं इसके लिंक्स में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगा वहां से इसका मोजो पेज पर जाके आप पेमेंट कर सकते हैं जैसे आप पेमेंट करेंगे आपका कोर्स examiny.in website पर सुरू हो जाएगा वहां से आप login करके इन courses को देख सकते हैं एक साल की validity रहती है इसमें पूरा guidance आपको दिया जाता है तो इनको आप join कर सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से बिलूँगा next video class में thank you